नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news और आपके साथ मैं हूं क्रांति सिंह। बिहार में बीजेपी गठबंधन से अलग होने के बाद जेडीयू उत्तर प्रदेश में और खास तौर पर बिहार की सीमा में से लगे पूर्वी जिलों में अपना आधार मजबूत करने की दिशा में काम कर रही है। इसी कड़ी में जेडीयू ने बाहुबली नेता और जौनपुर के पूर्व लोकसभा सांसद धनंजय सिंह को उत्तर प्रदेश में पार्टी का राष्ट्रीय महासचिव नियुक्त किया है। धनंजय सिंह ने गृह जिले की मल्हानी सीट से 2022 का विधानसभा चुनाव लड़ा था, लेकिन वो जीत नहीं सके थे। उनकी पत्नी श्रीकला रेड्डी जौनपुर में जिला पंचायत अध्यक्ष हैं। मंगलवार को लखनऊ में प्रदेश इकाई के अध्यक्ष अनूप सिंह पटेल की अध्यक्षता में जेडीयू प्रदेश कार्यकारिणी की बैठक हुई, जिसमें धनंजय सिंह मुख्य तौर पर वहां मौजूद रहे। इस दौरान पार्टी नेताओं ने बिहार में जेडीयू और राष्ट्रीय जनता दल की महागठबंधन सरकार का स्वागत किया। सभा को संबोधित करते हुए पटेल ने कहा कि जेडीयू की उत्तर प्रदेश में भी अपने कैडर का विस्तार करने की योजना है। लोकसभा चुनाव से पहले जिले से लेकर बूथ स्तर तक समितियां बनाने का निर्देश दिया गया। उन्होंने कहा कि जेडीयू कार्यकर्ताओं को बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के आदेशों के बारे में लोगों को जागरूक करना चाहिए। अनूप पटेल ने कहा कि लोकसभा चुनाव 2024 में पार्टी यूपी में उम्मीदवार उतार सकती है। पटेल ने कहा कि पार्टी यूपी में yogi adityanath के नेतृत्व वाली भाजपा सरकार की कीमतों में वृद्धि, बढ़ोतरी, बेरोजगारी, किसानों की पीड़ा और व्यापारियों को उत्पीड़न जैसे मुद्दों की विफलता को उजागर करेगी। गौरतलब है कि जेडीयू ने 2022 के उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनावों में भाजपा के साथ गठबंधन की वार्ता फेल होने के बाद 27 विधानसभा सीटों से उम्मीदवार उतारे थे। हालांकि पार्टी यूपी में अपना खाता भी नहीं खोल पाई थी और उसका कुल वोट शेयर सिर्फ शून्य दशमलव एक एक प्रतिशत था। अब ऐसे में बीजेपी को टक्कर देना जेडीयू के लिए कितना भारी पड़ेगा और जेडीयू जिस मजबूती के साथ उतरने की बात आज कह रही है, क्या ये योगी सरकार के लिए एक सबसे बड़ा खतरा है? क्योंकि कम सीटें तो बिहार में भी थी जेडीयू की, बावजूद इसके बीजेपी को बिहार के सत्ता से बाहर का रास्ता जेडीयू ने बड़ी आसानी से दिखा दिया। तो क्या सीटों के आकलन पर जाकर के फिर से एक बार जेडीयू को अनदेखा कर दिया जाएगा उत्तर प्रदेश में और उसके बाद जो है परचम लहरा करके क्या उत्तर प्रदेश की सियासत में भी बड़ा खेला कर जाएंगे जेडीयू? अब देखने वाली बात होगी। आप भी हमें कमेंट करके अपने तर्क जरूर बताइएगा। फिलहाल ऐसे तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए SPN9news।